हेलो दोस्तों, jssc परीक्षा में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग the basic concept of English grammar के अगले टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिस टॉपिक का नाम है क्वेश्चन टैग। ठीक है, क्वेश्चन टैग jssc के किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा की दृष्टि से बेहद ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन टैग के बारे में पढ़ना आरंभ करते हैं। देखिए, क्वेश्चन टैग में सबसे पहले इसके डिफिनेशन के बारे में हम लोग समझेंगे। जैसे कि question tag, in the end of a sentence question tag is used for confirmation. मतलब वाक्य के अंत में क्वेश्चन टैग का उपयोग कथन की पुष्टि के लिए किया जाता है। ठीक है, कि वो कथन या जिस व्यक्ति के बारे में कथन कहा जा रहा है वो प्रेजेंट है या एब्सेंट है। ठीक है, जैसे रवि इज वर्किंग इजंट ही, मतलब रवि काम कर रहा है ना, मतलब पूछा जा रहा है, माने उसके बारे में पुष्टि किया जा रहा है कि रवि काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ठीक है, तो यही हो गया आपका क्वेश्चन टैग, माने सब्जेक्ट के बारे में पुष्टि करे, मतलब उसका कॉन्फर्मेशन ले कि वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ठीक है, तो यही हो गया क्वेश्चन टैग। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब हम लोग आगे इसमें क्वेश्चन टैग को बनाने का नियम के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन टैग बनाने का सबसे जो पहला नियम है वह है दोस्तों रूल नंबर वन कि क्वेश्चन टैग लगाते समय कभी भी नाउन का यूज न करें बल्कि प्रोनाउन का यूज करें। मतलब क्वेश्चन टैग यदि बनाना है तो कभी भी, जैसे कि यहाँ पास राधा नाउन दिया गया है तो राधा के स्थान पर हम लोग इसका प्रोनाउन का यूज करेंगे, मतलब सी का प्रयोग करेंगे। जैसे राधा इज डांसिंग, ठीक है, तो क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो हो जाएगा इजंट सी। क्या हो जाएगा? इजंट सी। पिछले वीडियो में हम लोग नरेशन टॉपिक से संबंधित तथ्यों के बारे में पढ़े थे दोस्तों। इस वीडियो के आगे आने वाले वीडियो में हम लोग नरेशन से संबंधित महत्वपूर्ण आंसर क्वेश्चन का टेस्ट कर लेंगे। ठीक है, चलिए रूल नंबर टू है, अगर वाक्य पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग निगेटिव होता है। ठीक है, अगर वाक्य क्या है, पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग निगेटिव होता है, और यदि वाक्य निगेटिव है तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होता है। मतलब जस्ट अपोजिट होता है एक दूसरे का। निगेटिव है तो पॉजिटिव, पॉजिटिव है तो negative. Rajiv will help you won't he, ठीक है, यहाँ पास क्या था, राजीव विल हेल्प यू, यहाँ पास पॉजिटिव था सेंटेंस, लेकिन क्वेश्चन टैग बनाने के लिए हम लोग क्या कर दिए, निगेटिव से यूज कर दिए और प्रोनाउन यानी कि राजीव का प्रोनाउन ही का प्रयोग कर दिए। वाक्य पॉजिटिव है, क्वेश्चन टैग निगेटिव है इसमें, ठीक है। Rajiv will not help you will he, तो देखिए यहाँ पास देखिए निगेटिव है तो यहाँ पास इसका क्वेश्चन टैग क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, विल ही, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाक्य उसमें क्या था, निगेटिव था और क्वेश्चन टैग क्या हो गया था, पॉजिटिव हो गया था। रूल नंबर थ्री है कि I am का इस्तेमाल वाक्य में किया गया हो तो क्वेश्चन टैग के लिए आरंट आई का यूज करें, ठीक है। यहाँ पास एमंट आई यूज नहीं होता है। जैसे I am working, तो इसमें क्या सही हो जाएगा, आरंट आई इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, लेकिन एमंट आई गलत हो जाएगा, ठीक है। इसी में है कि एमंट आई ओल्ड इंग्लिश का शब्द है जिसे मॉडर्न इंग्लिश ग्रामर में यूज नहीं किया जाता है, ठीक है, एमंट का प्रयोग नहीं किया जाता है। Rule number four, question tag में contracted form of helping verb तथा नोट का ही यूज करना चाहिए, ठीक है। जैसे कि डजेंट ही, मतलब जब हम लोग इसका कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म माने हेल्पिंग वर्ब और नोट का दोनों को मिला हुआ, मतलब डज और नोट अलग अलग प्रयोग नहीं करेंगे, इसका प्रयोग करेंगे डजेंट ही। उसी प्रकार इज या नोट का प्रयोग नहीं करेंगे, इजेंट इट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। उसी प्रकार है हैज और नोट का प्रयोग नहीं करेंगे, हैजेंट सी का प्रयोग करेंगे, ठीक है। He came here yesterday evening, ठीक है, तो did not ही प्रयोग नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा डिडंट द, ठीक है। चलिए आगे है, सॉरी डिडंट ही हो जाएगा। आगे है सी इज ब्यूटीफुल, तो इज नोट सी नहीं होगा, इजेंट सी हो जाएगा। I am working, ठीक है, तो I am के जगह पर हम लोग क्या सीखे थे, आरंट आई लिख देंगे। I am not working, तो एम आई लिख देंगे, क्योंकि निगेटिव है तो पॉजिटिव में बना देंगे, ठीक है। रूल नंबर फाइव, यदि वाक्य में none, nobody, no one, hardly, bravely, rarely, seldom scarcely, few, little, neither आदि का यूज हो तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव होगा, क्योंकि उपरोक्त सभी शब्द जो है वो निगेटिव यानी कि नकारात्मक होते हैं। ठीक है, जो जो वर्ड अभी हम लोगों ने देखा पीछे से लेकर के यहाँ तक, ये सभी वर्ड क्या होते हैं, निगेटिव होता है। तो इसका क्वेश्चन टैग बनाने के लिए हम लोग सिंपली पॉजिटिव का यूज करेंगे। जैसे they hardly do any work, do they, यहाँ पास क्या हो जाएगा पॉजिटिव, क्योंकि यहाँ पास क्या हो गया था कि निगेटिव वर्ड आ गया था। ठीक है, चलिए आगे है few boys can do their work. ठीक है, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा can they, क्योंकि यहाँ पास निगेटिव वर्ड आ गया था। ठीक है, चलिए आगे है he is never late, is he, तो यहाँ पास निगेटिव वर्ड देखिए आ गया है, तो इसीलिए सिंपली पॉजिटिव का यूज करेंगे। Rule number six, each every one, everybody, somebody, nobody, none, no one आदि फॉर्म में सिंगुलर है, इनके साथ क्वेश्चन टैग लगाते समय प्लुरल प्रोनाउन यूज करें, सिंगुलर कदापि भी नहीं करना चाहिए। नोट दिया गया है कि इन शब्दों के साथ भले ही सिंगुलर वर्ब का यूज होता है, लेकिन क्वेश्चन टैग में प्लुरल प्रोनाउन का यूज होगा। तो जैसे एग्जाम्पल है यहाँ पास कि somebody stole my pen didn't they. तो देखिए यहाँ पर समबडी क्या था, ऐसे तो समबडी क्या है सिंगुलर है, लेकिन क्वेश्चन टैग बनाते समय इसमें क्या लगा देंगे हम लोग, प्लुरल लगा देंगे, यानी कि दे लगा देंगे। Every one can do this job, ठीक है, एवरी वन क्या है सिंगुलर है, लेकिन इसका यदि क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो हो जाएगा कैंट दे। ठीक है, आगे है कि none has seen the future, तो इसका हो जाएगा have they, क्योंकि नन क्या है अपने आप में निगेटिव वर्ड है, इसको पॉजिटिव क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो हो जाएगा प्लुरल लगा देंगे, इसमें have they हो जाएगा। अगर वाक्य लेटस या लेट सब्जेक्ट से शुरू आ, के रूप में यूज हो तो शैल we का यूज क्वेश्चन टैग में करना चाहिए। जैसे let us play तो हो जाएगा शैल we, या let us go तो हो जाएगा शैल we. क्या हो जाएगा शैल we, मैंने लेटस से जो शुरू होगा तो शैल we question tag हो जाएगा। Rule number eight, imperative sentence से आदेश निवेदन का बोध होने पर क्वेश्चन टैग के रूप में वोंट you या will you का उपयोग करना चाहिए। ठीक है, जैसे ओपन द विंडो, तो यहाँ पास क्या है निवेदन या आदेश, ओपन द विंडो, तो आदेश का यहाँ पास हो रहा है यहाँ से सेंस, तो हो जाएगा इसका हो जाएगा वोंट you.
ओपन द विंडो हो जाएगा इसका will you. ठीक है, आगे है कि प्लीज़ शट द डोर, तो प्लीज़ यानी कि यहाँ पास निवेदन किया जा रहा है तो हो जाएगा वोंट यू या will you. चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है काइंडली गिव मी मनी, क्या हो जाएगा वोंट यू, इसका क्वेश्चन टैग बन जाएगा। लेकिन यदि इम्परेटिव वाक्य में डोंट का यूज किया हो तो क्वेश्चन टैग विल यू ही लगेगा। जैसे don't spit on the floor तो हो जाएगा विल यू, और डोंट ओपन द गेट तो हो जाएगा विल यू. यदि वाक्य में देयर या इट सब्जेक्ट के रूप में हो तो क्वेश्चन टैग में दीज या इट का यूज करना चाहिए। जैसे इट इज रियल तो हो जाएगा isn't it, there is no money तो हो जाएगा इज देयर. आगे है सम, समथिंग, नथिंग, एनीथिंग या एवरीथिंग के लिए क्वेश्चन टैग में इट का यूज करें। ठीक है, यहाँ पास दोस्तों वाई छूट गया है एनीथिंग में। चलिए आगे बढ़ते हैं। यूज करें डू या डज का नहीं यूज करना चाहिए। ठीक है, जैसे समथिंग इज देयर तो हो जाएगा isn't it, nothing is bad तो हो जाएगा इज इट, और एनीथिंग कैन बी अचीव्ड तो हो जाएगा कैंट इट, और देयर इज नो मनी तो हो जाएगा इज देयर. आगे है कोलेक्टिव नाउन के साथ अगर सिंगुलर वर्ब का यूज किया गया हो तो क्वेश्चन टैग में इट का यूज करें। अगर कोलेक्टिव नाउन में प्लुरल वर्ब का यूज किया गया हो तो क्वेश्चन टैग में प्लुरल प्रोनाउन का यूज करना चाहिए। ठीक है, देखिए जहाँ पास कोलेक्टिव नाउन के साथ क्या है सिंगुलर वर्ब का यूज किया है तो वहाँ पास इट का उपयोग कीजिए, और कोलेक्टिव नाउन में प्लुरल वर्ब का यूज किया है और क्वेश्चन टैग में पुल, प्लुरल प्रोनाउन का यूज करना चाहिए। ठीक है, मतलब कोलेक्टिव प्लस सिंगुलर तब हो जाएगा इट, लेकिन हो जाएगा कोलेक्टिव प्लस प्लुरल तब हो जाएगा प्लुरल प्रोनाउन। ठीक है, जैसे the jury is ready to announce the decision तो हो जाएगा इजंट इट. ठीक है, यहाँ पास क्या था, यहाँ पास जो पहला दिया गया था कि कोलेक्टिव नाउन के साथ क्या है सिंगुलर वर्ब है तब हो जाएगा इसका इट हो जाएगा। तो वही दिया गया है कि कोलेक्टिव नाउन के साथ दिया गया है सिंगुलर वर्ब। ठीक है, कोलेक्टिव नाउन के साथ दिया गया है इज तो हो जाएगा इट। आगे है कि द ज्यूरी वर डिसाइडेड, देखिए कोलेक्टिव नाउन के साथ क्या दिया गया है प्लुरल, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब, तो हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा प्लुरल ही उपयोग हो जाएगा, यानी कि दे हो जाएगा। The spectators have taken their seats. ठीक है, इतने यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लुरल उपयोग हो जाएगा, यानी कि हैवंट दे हो जाएगा। This that का क्वेश्चन टैग इट लगाएं तथा these those के लिए दे का यूज करना चाहिए। जैसे कि this pen, this is my pen तो हो जाएगा इजंट इट, या these are your pens तो हो जाएगा अरंट दे। ठीक है, मतलब this that के लिए इट लगाएं और this those के लिए दे लगाएं। यदि this that के बाद किसी इंसान का जिक्र हो तो क्वेश्चन टैग में ही का या सी का यूज करें, लेकिन this that के बाद निर्जीव वस्तु का जिक्र हो तो इट का यूज करना चाहिए। ठीक है, देखिए this that के बाद यदि कोई इंसान का जिक्र होगा तो ही या सी का यूज करना चाहिए, और this that के बाद कोई वस्तु का बोध होगा तो इट का उपयोग करना चाहिए। For example, this is, this boy always helps me doesn't he, यानी कि यहाँ पास क्या था, सजीव था तो ही का उपयोग कर दिए। That girl always help me didn't she, यहाँ पास क्या कर दिए, सी का उपयोग कर दिए। These are your pens, यहाँ पास क्या कर दिए, दे का प्रयोग कर देंगे, aren't they. This pen is nice तो हो जाएगा isn't it. This pencil is sharp हो जाएगा इजंट इट. मतलब हो गया यहाँ पास निर्जीव था तो ये हो जाएगा इट का प्रयोग, और सजीव रहेगा तो ही या सी का प्रयोग कर देंगे। This pencil is not sharp तो हो जाएगा इजंट इट. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इज इट हो जाएगा, इजंट नहीं लगेगा क्योंकि निगेटिव दिया गया है तो हो जाएगा इज इट. आगे है यदि वन का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में हो तो क्वेश्चन टैग में वन का ही यूज करना चाहिए। जैसे यहाँ पास है कि one can do it easily तो हो जाएगा कांट वन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। One should not use abusive language तो हो जाएगा shouldn't one. One should speak the truth तो हो जाएगा शुडंट वन, और one should not tell a lie तो हो जाएगा शुडंट वन। यदि वन के तुरंत बाद किसी इंसान का जिक्र हो तो ही या सी का यूज करें। जैसे one boy can do this task तो हो जाएगा कैजेंट, कैंट ही हो जाएगा, और one girl can not do this task तो हो जाएगा कैन सी, या one man can do it तो हो जाएगा कांट ही।
यदि वाक्य में नीड नोट या डेयर नोट का यूज हो तो क्वेश्चन टैग में नीड या डेयर का ही यूज करें। नीड नोट तथा डेयर नोट मॉडल्स की तरह काम करते हैं जब ये निगेटिव फॉर्म में होते हैं तो, लेकिन पॉजिटिव फॉर्म में डेयर तथा नीड दोनों वर्ब बन जाता है और सब्जेक्ट बन, सब्जेक्ट जो है बन जाते हैं जब, तो इनके हिसाब से चलते हैं। यानी सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर उपयोग होगा, लेकिन सब्जेक्ट प्लुरल होगा तो वर्ब भी प्लुरल होगा। इस स्थिति में डोंट या डजेंट का क्वेश्चन टैग में यूज के रूप में करते हैं, जैसे निम्नलिखित वाक्य में दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ हम लोग जैसे मॉडल्स के रूप में यूज किया गया है इसमें, जैसे कि he dare not go there तो हो जाएगा डेयरी, डेयर ही, या you need not go there तो हो जाएगा नीड you, या you needn't do this job तो हो जाएगा नीड you. अगर निम्न वाक्यों को देखें तो इन वाक्यों में नीड तथा डेयर को पॉजिटिव फॉर्म में यूज किया गया है, अतः ये वर्ब के रूप में काम कर रहे हैं। अब निम्न वाक्यों को do, does या डिड या का यूज करके इसको हम लोग बना सकते हैं। जैसे he dares to go there तो हो जाएगा doesn't he, they dare to go there तो हो जाएगा don't they, he dare to break the wall तो हो जाएगा डिडंट ही, या they don't need to perform तो हो जाएगा डे हाँ do they. अगर दो नाउन, ठीक है, एंड से जुड़े हो तो क्वेश्चन टैग प्लुरल में लगाना चाहिए। जैसे Ravi and Ajay are good student, तो यहाँ पास क्या करेंगे, प्लुरल लगा देंगे, यानी कि आरंट दे हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे है Amit and Sunil have finished the job तो हो जाएगा हैवंट दे, क्योंकि दो गो थे तो प्लुरल बना देंगे तो हैवंट दे हो जाएगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन आंसर इसमें कर लेते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट वाली। जैसे पहला क्वेश्चन है कि I don't like apples तो हो जाएगा I do, क्योंकि निगेटिव दिया है, यहाँ पास पॉजिटिव कर देंगे तो हो जाएगा I do. और सब्जेक्ट यदि दिया गया है सेंटेंस प्रेजेंट में तो प्रेजेंट में ही उसको क्वेश्चन टैग बनाने का कोशिश करेंगे, अन्यथा गलत हो जाएगा। जैसे I am tired तो हो जाएगा आरंट आई, और I am working तो हो जाएगा आरंट आई तो हो जाएगा। आगे है four number I have written a letter तो हैवंट आई कर देंगे, और the the move build the snake तो हो जाएगा डिडंट it.
उसी प्रकार आगे है वी प्लेड हॉकी तो हो जाएगा डिडंट वी, और शी इज पेसिमिस्ट तो हो जाएगा isn't she. They have broken the glass तो हो जाएगा haven't they. Ram likes coffee doesn't he. Let's start the work question tag हो जाएगा शैल वी। Let's dance तो हो जाएगा शैल वी, मैंने लेट का उपयोग कर दिए तो शैल वी का उपयोग करेंगे। द गर्ल इज ब्यूटीफुल तो हो जाएगा इजंट शी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है all of us are present तो हो जाएगा aren't we. Some of us can do it तो हो जाएगा can't we. Everybody will support us तो हो जाएगा won't they. She doesn't come here तो हो जाएगा dare she. I need not go there तो हो जाएगा नीड आई, या she use to come here तो हो जाएगा डिडंट शी, या he dare to oppose his brother तो हो जाएगा डजेंट ही। चलिए आगे है इसके बाद कि ही नीड माई पेन तो हो जाएगा डजेंट ही, या वी नीड योर हेल्प तो हो जाएगा didn't we. Ajay and Vijay are friend तो हो जाएगा aren't they. Don't spit here तो हो जाएगा will you. Someone stole my pen तो हो जाएगा didn't they. Anyone can solve it तो हो जाएगा कांट दे, और दिस इज योर बुक तो हो जाएगा इजंट इट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है लेट हर गो तो हो जाएगा विल यू, और some of use some of us are honest हो जाएगा aren't we. There are your pens तो हो जाएगा aren't they. I have seen the Taj Mahal तो हो जाएगा हैवंट आई, और neither of us helped you तो हो जाएगा डिड यू, और nobody have has seen her तो हो जाएगा हैव दे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। jssc परीक्षा में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों। आप हमारे इन दोनों वीडियोज़ को देखना ना भूलें। एक में संपूर्ण नागपुरी व्याकरण है तो दूसरे वीडियो में संपूर्ण झारखंड सामान्य ज्ञान। इन दोनों वीडियोज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, एक बार चेकआउट जरूर करें।